हाँ जी, <clears throat> गुड इवनिंग। तो अभी जो डिस्कशन होगा वो होगा आरटीपी इस अटेम्प्ट का, आपके अटेम्प्ट का मई 2024, उसका सॉफ्ट कॉपी में प्रोवाइड कर। ओके सर, आरटीपी में कुछ स्पेशल है ही नहीं है। एक्चुअल में आरटीपी में नहीं भी करवाता तो ऐसा नहीं कि आपसे नहीं हो सकता, आराम से हो सकता था, पर चलो ठीक है, फॉर्मेलिटी पूरी कर देता हूँ। आरटीपी में सारे ही क्वेश्चंस बुक से हैं। अ, दो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, केस स्टडी बेस, वो करना है, वो भी इजी है। और एक क्वेश्चन इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट, वैसे क्या इन्फ्लेशन एक होता है कैपिटल बजटिंग में, सर इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट में भी इन्फ्लेशन का यूज है, यस, पर यार वो ना दोनों को मिक्स करके आया हुआ है। एक क्वेश्चन डला हुआ है आरटीपी में दो चीजों को मिक्स करके, किसको, एक इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट और कैपिटल बजटिंग को मिक्स करके, बस बाकी सब मैं आपको सॉफ्ट कॉपी दे देता हूँ, तो सारे क्वेश्चन बुक से ही है, तो उसे सीधा कट कर दो। तो पहला जो क्वेश्चन है RTP May 2001 का क्वेश्चन नंबर 1 जो आया था सिक्योरिटाइजेशन से, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, एक, अ, केस दे रखा है और उसको मैंने यहाँ एक्सप्लेन कर रखा है सिक्योरिटाइजेशन का सिंपल सा, और उस पर एमसीक्यूज पूछ। ठीक है सर, एक बार पढ़े। बोल रहा है ग्रो मोर लिमिटेड, ठीक है, विथ एन एनबीएफसी। सर ये एनबीएफसी है, ओके, मतलब सर ये बैंक हुई एक प्रकार से, हाँ ये एक प्रकार से बैंक हुई एनबीएफ, ठीक है। Is in the need of fund, इसको फंड की जरूरत है। एनबीएफसी काम क्या करती है सर? हाउसिंग फाइनेंस सबसे सबसे अच्छा एग्जांपल वही दिया था। एनबीएफसी ने हाउसिंग लोन दे रखा होगा, यस, तो पैसा फंस गया, और ये पैसा मिलेगा किसको? ऑब्लाइग, ऑब्लाइजर्स को, ठीक है सर। अब ऑब्लाइजर से पैसा मिलेगा, पर वो धीरे धीरे, मतलब सर जिन्होंने लोन ले रखा है वो है ऑब्लाइजर्स, यस, और ये धीरे धीरे इंस्टॉलमेंट के रूप में, अ, जिसमें प्रिंसिपल भी इंक्लूड होता है और जिसमें इंटरेस्ट भी इंक्लूड होता है, हाँ सर वो पता है ईएमआई, वो ईएमआई देते जाएँगे। लेकिन अभी दिक्कत यह है कि इसने हाउसिंग लोन दे रखा तो प-, फंस गया पैसा, यस। इस भाई साहब ने ये जो रिसीवेबल है ये किसी और को सेल कर दिया, और जिसको, और कितने के थे रिसीवेबल? 100 मिलियन, और किसको, अ, बेचा है? तो सर ये बेचा है एमएफसी।
एमएफसी मतलब एमएससी फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन को बेच दिया, यहाँ तक ठीक है। इसने हाउसिंग लोन दिया था, ये इसने किसी को बेच दिया जिसका नाम है एमएफसी। ओके, और एमएफसी क्या करना चाहता है? एमएफसी चाहता है सिक्योरिटी इश्यू करना, तो इसके लिए उन्होंने ट्रस्ट बनाया, और ट्रस्ट एक स्पेशल पर्पस व्हीकल बोलते हैं इसको, एसपीवी। एक ट्रस्ट बनाया और इस ट्रस्ट ने सिक्योरिटी इश्यू किया किसको? इन्वेस्टर्स को, ऐसा लिखा हुआ है। जीआईटी नाम का एक ट्रस्ट बनाया और उन्होंने सिक्योरिटी इश्यू किया, और रिस्क के हिसाब से अलग, ऐसा नहीं है कि एक सर्टिफिकेट दे दिया, अलग अलग ट्रेंच, अलग अलग रिस्क के हिसाब से अलग अलग सिक्योरिटी इश्यू की। याद करना पड़ेगा कितने टाइप के सिक्योरिटी इश्यू होती थी, तो इस याद है आपको थोड़ा सा पास थ्रू सर्टिफिकेट ऐसा कुछ था, पे थ्रू सिक्योरिटी था, सर समझ लेंगे। रिस्क और रिटर्न के हिसाब से अलग अलग ट्रेंच बनाया होगा रिस्क को इसके हिसाब से, और अलग अलग टाइप का सिक्योरिटी इश्यू किया, ठीक है। इस स्ट्रक्चर आल्सो परमिट, और जीआईटी को और एक ऑप्शन था कि अगर इनको सिक्योरिटी के बदले में रिटर्न दे दिया रिस्क के हिसाब से, और जो पैसा बचेगा वो इन्वेस्टमेंट भी कर सकता था, और ये इन्वेस्टमेंट का ऑप्शन एक टाइप की सिक्योरिटी में था, वो सिक्योरिटी का नाम आपको पता करना, ठीक है। एमएफसी, एमएफसी मतलब ये, इसने और अपॉइंट किया थर्ड पार्टी को जिसका नाम है सेफगार्ड प्राइवेट लिमिटेड, और वो क्या कर रहा है, ऑब्लाइजर से पेमेंट कलेक्ट करके जीआईटी को दे रहा है, इसी को बोलते हैं रिसीविंग एंड पेइंग एजेंट, ठीक है। It will also follow up defaulting obligors and it require initiate appropriate legal action वगैरह, ये सब लिखा हुआ, ठीक है। अब यार सबसे बड़ी समस्या, इसका नाम क्या है सर? इसका नाम है एसपीवी। इसका नाम क्या है? इसका नाम है इन्वेस्टर्स। इसका नाम क्या है? इसका नाम है sir receiving and paying agent. इसका नाम क्या है? ऑब्लाइजर्स। सवाल है कि सर एक ओरिजिनेटर्स हुआ करता था, सर ओरिजिनेटर्स जब आप समझा रहे थे तो यही तो था ओरिजिनेटर्स, यस, बीच में एमएफसी नहीं था, लेकिन इस क्वेश्चन में बच्चों का डाउट आया था सर ओरिजिनेटर ये हुआ कि ये हुआ। अब ओरिजिनेटर ये नहीं होगा क्योंकि ये एसपीवी अपॉइंट नहीं कर रहा, इसने सारे रिसीवेबल बेच दिया एमएफसी को, और एमएफसी अब काम कर रहा है और अब वो एसपीवी अपॉइंट कर रहा है, इस हिसाब से अब ओरिजिनेटर ये हो जाएगा, बस ये इंपॉर्टेंट है। अब ओरिजिन अगर ये खुद एसपीवी अपॉइंट करता और सारा प्रोसेस करता तो मैं इसको बोलता ओरिजिनेटर, पर इस भाई साहब ने अपने रिसीवेबल किसी को बेचा और उसने एसपीवी अपॉइंट किया, तो अब जो सिक्योरिटाइजेशन का प्रोसेस है ना वो यहां से स्टार्ट हो रहा है एमएफसी। चाहो तो ये नहीं भी करता, पर इसने किया सिक्योरिटाइजेशन का प्रोसेस, इसलिए इसको मैं ओरिजिनेटर्स बोलूंगा।
पढ़ते क्या क्वेश्चन है, based on the above scenario answer the following. The securitized instrument issued for rupees 100 million by GIT falls under, जो सिक्योरिटी इश्यू कर रहा है उसको पास थ्रू सर्टिफिकेट बोलेंगे कि पे थ्रू सिक्योरिटी बोलेंगे कि स्ट्रिप्ड या डेट फंड। डेट फंड तो होता ही नहीं है। पास थ्रू सर्टिफिकेट में होता क्या है कि सिक्योरिटी इश्यू कर रहा है तो जो भी पैसा हमने आपको दे दिया, पास थ्रू सर्टिफिकेट की मैं बात कर रहा हूँ, उसमें क्या होता था, ये सही ऑप्शन नहीं है, इसको ऑप्शन, उसमें क्या होता था, एक सर्टिफिकेट इश्यू कर देते हम, कोई रिस्क वगैरह की बात ही नहीं भैया, जो पैसा आएगा हम देंगे, जो पैसा आएगा हम देंगे, दैट्स इट, सबको एक बराबर। इसमें दिक्कत क्या थी कि जो रिस्क कम लेना चाहते और जो रिस्क ज्यादा लेना चाहते, बोले रिटर्न कम चलेगा पर रिस्क कम, पहले हमको दे दो, मतलब, मतलब रिस्क के हिसाब से रिटर्न कम मिलेगा। मेरी बात समझने की कोशिश करो। पास थ्रू सिक्योरिटी में क्या होता था, पा-, पे थ्रू सिक्योरिटी में, नाम से कंफ्यूजन मत होना, कंफ्यूज मत होना। पास थ्रू सिक्योरिटी में, पास थ्रू सर्टिफिकेट में ऐसा था कि ऑब्लाइजर से जो पैसा आएगा हम आपको देते जाएँगे, हम ये नहीं देखेंगे किसी को कम रिस्क लेना है ज़्यादा रिस्क लेना, डजेंट मैटर। उसमें दिक्कत क्या होती थी, जो भाई साहब कम रिस्क लेना चाहते थे वो ये सर्टिफिकेट खरीदने को तैयार नहीं है। बोलते यार सबके लिए एक बराबर रिस्क, बोले आप ट्रेंच बना लो, पहले जो कम रिस्क लेना चाहते उसको पैसे दीजिए, फिर प-, उसके बाद नंबर आ जाएगा दूसरे का जो ज्यादा रिस्क लेना चाहते, इस तरह से ट्रेंच बनाने की बात, मतलब रिस्क के हिसाब से सर्टिफिकेट इश्यू होगी, सिक्योरिटी इश्यू होगी, इसका नाम है पे थ्रू सिक्योरिटी। और सर स्ट्रिप्ड में इंटरेस्ट ओनली, प्रिंसिपल ओनली, खैर मैं सिक्योरिटाइजेशन नहीं पढ़ाने वाला हूं यहाँ। तो ये जो सिक्योरिटी इश्यू हो रही है रिस्क और रिटर्न के हिसाब से, और जो पैसा बचता है आप उसको इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हो। ये शब्द कहाँ लिखे हुए हैं? ये शब्द लिखे हैं सर पे थ्रू सिक्योरिटी में। आंसर क्या आएगा? Pay through security. In the above scenario originator कौन होगा? मेरा मन कर रहा था ओरिजिनेटर, जब मैंने स्टार्ट पढ़ा था इस क्वेश्चन को शुरू में तो मुझे लगा ओरिजिनेटर होना चाहिए ग्रो मोर लिमिटेड, क्योंकि हमारे क्वेश्चन के हिसाब से ग्रो मोर लिमिटेड है, पर यहाँ जो ओरिजिनेटर है अब ग्रो मोर लिमिटेड नहीं है, अब यहाँ जाएगा मैक एमएफसी। अगर एमएफसी बीच में नहीं होता तो ग्रो मोर लिमिटेड ही originator. In the above scenario general GIT, sir special purpose vehicle, इसमें कुछ समझाने की बात ही नहीं। The safeguard receiving and paying agent.
ये इंपॉर्टेंट है। Which of the following statement hold true? जब मार्केट में यील्ड बढ़ता है, आप हमारे यहाँ इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, बिल्कुल ध्यान से, आप हमारे यहाँ इन्वेस्ट, मार्केट में लोगों को यील्ड बढ़ रहा है, ज़्यादा मिल रहा है। मेरी बात बिल्कुल सिंपल है, आपने हमारे यहाँ इन्वेस्टमेंट किया, ठीक है सर, आपने ये सिक्योरिटी ले लिया, आपको रिटर्न मिलेगा, और कौन सा सर? प्रिंसिपल ओनली, ठीक है, प्रिंसिपल आपको मिलेगा मिलेगा। अब यार मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट गिरेगा, गिरेगा नहीं बढ़ेगा, अगर मार्केट में बढ़ेगा तो क्या कर सकते हो आप? अब इस, इस सिक्योरिटी की वैल्यू क्या होगी? लोग सर इसमें पैसा नहीं लगाएँगे और प्रिंसिपल का भी पेमेंट नहीं करेंगे, वो कहेंगे ठीक है ना यार चलेगा, वो बाहर पैसा लगाएँगे। बात समझने की कोशिश करो, अगर मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा, उधर बढ़ गया मार्केट में मार्केट यील्ड, तो वो जो इन्वेस्टर है जो खरीदना चाहता है ये सर्टिफिकेट वो नहीं खरीदेगा, वो कहेगा यार उधर पैसा लगाएगा ना तो इसका वैल्यू क्या होगा सर, गिरेगा, सीधी सी बात है। तो बोल रहा अगर मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा तो इस प्रिंसिपल ओनली सिक्योरिटी बढ़ेगा, पहला मुझे रॉन्ग लग रहा है। अगर मार्केट में रेट ऑफ मार्केट यील्ड बढ़ेगा तो प्रिंसिपल, अ, ओनली सिक्योरिटी गिरेगा, हाँ ये सही लग रहा है। अगर यील्ड मार्केट में गिरेगा तो प्रिंसिपल ओनली सिक्योरिटी भी गिरेगी। अच्छा सुनो सुनो सुनो, अच्छी बात। और तीसरा यील्ड गिरेगा तो प्राइस में चेंज नहीं होगा, ये तो बेकार बात है, प्राइस में तो चेंज होगा। अब अगर हमको नहीं भी है कॉन्सेप्ट पता तो भी जुगाड़ लगा सकते, इस क्वेश्चन में तो लगा ही सकते हैं। और जुगाड़ कैसे लगा सकते सर? यील्ड बढ़ेगा तो प्राइस भी बढ़ेगा, यील्ड गिरेगा तो प्राइस, तो दोनों एक ही बात है ना भाई, ये दोनों ऑप्शन हो ही नहीं सकते। अगर आप कह रहे हो ये सही है तो फिर ये भी सही है, बात समझने की कोशिश करो ना। अगर आप कह रहे हो ये सही है तो फिर ये भी सही हुआ ना, तो दो सही तो हो नहीं सकते, तो फाइनल आंसर भी ही आएगा। पर मैंने कॉन्सेप्ट आपको बता दिया, बाकी आप समझ लो। Okay, question number two, multiple choice question, और ये आया था आपका सिक्योरिटी एनालिसिस, और सिक्योरिटी एनालिसिस का weak form of efficiency, efficient market hypothesis. देखिए क्या क्या होता था एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस, थोड़ा सा याद दिला दूं सर। तीन फॉर्म होते थे, स्ट्रॉन्ग, सेमी स्ट्रॉन्ग और वीक फॉर्म। और हम चेक करते थे वीक फॉर्म का मतलब क्या है, ऐसा मार्केट जिसमें कोई भी अनुमान लगा सकता है कि आने वाला फ्यूचर में स्टॉक का प्राइस क्या हो सकता है, स्टॉक का मूवमेंट क्या होगा, बढ़ेगा कि कम होगा, और उसके हिसाब से वो एबनॉर्मल प्रॉफिट कमा सकता है। तो ऐसा मार्केट एफिशिएंट मार्केट नहीं कहलाता था। याद करो मैंने करवाया हूं। मतलब यार कोई भी अगर पता लगा ले कि मैं क्या होने वाला, तो ऐसा मार्केट टाइम पास।
एफिशिएंट मार्केट किसको कहते हैं? कि आप प्राइस को देखकर, सिर्फ प्राइस को देखकर, चार्ट्स को देखकर आप कभी भी अनुमान नहीं लगा सकते कि किधर होने वाला। मतलब प्राइस रैंडम वॉक है। रैंडम वॉक मतलब कभी ऊपर कभी नीचे, कभी रैंडमली किधर भी जा सकती है, तो फिर तो हम पता नहीं लगा सकते। ऐसा मार्केट एफिशिएंट है। हालांकि ये वीक फॉर्म ऑफ एफिशिएंसी होगा, पर मुझे डिटेल में नहीं जाना। मैं फिर से बोलूं सर, हमें चेक करना है कि मार्केट एफिशिएंट है कि नहीं। ओके, और वो पता कैसे करेंगे? अगर मैं आपको कुछ चार्ट्स दूं और बताऊं कि बताओ ना किधर जाने वाला, और आपने बता दिया, it means आपको पता हो गया सिर्फ चार्ट्स को देखकर, तो ऐसा मार्केट इनएफिशिएंट। ओके, इसमें हमने कौन कौन से टेस्ट किए थे? एक था ऑटो कोरिलेशन टेस्ट और एक था रन टेस्ट। दो टेस्ट तो मैंने करवाए। और सर फिल्टर, वो मैं अभी बात, बड़ा सा थियरी है, थोड़ा समझने में टाइम लगेगा, पर मैं थोड़ा सा समझा दूं, याद दिला दूं कि क्या होता था। सर ऑटो कोरिलेशन टेस्ट में क्या होता था? ऑटो कोरिलेशन एग्जाम में क्वेश्चन भी है, क्वेश्चन करवाया भी हूँ, हालांकि यहाँ सीरियल कोरिलेशन का। सपोज बीस दिन है, मन से बोल रहा हूँ बीस दिन, दस दस दिन का प्राइस लिख लिए, दस दिन दस दिन। अब हम दोनों दस दिन के प्राइस का आपस में कोरिलेशन निकाल रहे हैं। अगर एक दस दिन का प्राइस बढ़ा तो अगले वाला भी दस दिन का प्राइस बढ़ रहा है, दोनों के बीच में पॉजिटिव कोरिलेशन है। पॉजिटिव पॉजिटिव कोरिलेशन मतलब एक बढ़ा तो दूसरा भी बढ़ा, अगर पहले पीरियड का गिरा तो दूसरे पीरियड का भी गिरा, तो पॉजिटिव कोरिलेशन तो पता लगा लोगे आप, इधर का बढ़ा और दोनों के बीच में पॉजिटिव, तो अगले दस दिन में भी प्राइस बढ़ेगा। It means positive correlation है, तो आप पता लगा सकते हो कि प्राइस क्या होना। अच्छा सर, और सर नेगेटिव कोरिलेशन है तो एक पीरियड का दूसरे पीरियड से मैं कोरिलेशन निकाल रहा हूं, एक बढ़ता है तो दूसरा कम होता है, नेगेटिव कोरिलेशन मतलब पहले दस दिन का बढ़ा तो अगले दस दिन में गिरेगा, दोनों के बीच में कोरिलेशन निकाला, माइनस में आया। अब तो अनुमान लगा लूंगा यार, बढ़ता है एक तो दूसरा कम होगा, चलो फायदा उठाते हैं, या एक गिरता है तो दूसरा बढ़ेगा, नेगेटिव कोरिलेशन यही हुआ, तो सर फायदा उठाते हैं ना, चलो खरीद लेते हैं क्योंकि अगले दस दिन में तो बढ़ेगा प्राइस। यहां भी आप सिर्फ प्राइस देख के पता लगा सकते हैं, इसको क्या बोलते हैं? Auto correlation. दो कोरिलेशन होता है, एक ऑटो कोरिलेशन और एक होता है सीरियल कोरिलेशन। ये सब काम की बात नहीं होगी क्योंकि बहुत बारीकियों में नहीं जाना मुझे, बारीकियां मैंने क्लास में समझाई आपको। हमारा टारगेट क्या होगा, हम कब एफिशिएंट नहीं है बोलेंगे, जब प्राइस देखकर, मतलब दो पीरियड के बीच में कोरिलेशन जीरो हो। अगर कोरिलेशन जीरो है तो फिर पता ही नहीं लगा सकता। तो अगर कोरिलेशन जीरो है, कोरिलेशन ऑटो कोरिलेशन टेस्ट, अगर कोरिलेशन जीरो है तो फिर ऐसे मार्केट को बोलेंगे एफिशिएंट, क्योंकि प्राइस जो है रैंडम वॉक कर रही है। रैंडम वॉक समझ रहे हो ना, कभी ऊपर कभी नीचे, कभी किधर जा रही पता नहीं। इसको कौन, कौन सा कोरिलेशन बोलते हैं? Auto correlation.
एक और होता है run test, plus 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 minus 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 minus. मतलब मैं कह रहा हूं कि प्राइस कैसे होना चाहिए, अगर प्राइस कभी ऐसे होता है plus minus plus minus plus minus plus minus plus minus, हर बहुत ज़्यादा रन्स जो है, रन समझ रहे हो ना, हर बार प्राइस चेंज होने पे हम उसको एक रन मानते थे। अगर रन बहुत ज़्यादा है, मतलब plus minus plus minus plus minus plus minus plus minus, तो उस कंडीशन में आप प्राइस पता लगा लोगे कि आने अगला प्राइस क्या होने वाला है। एक बार माइनस हुआ, कम हुआ, तो बोला अगले दिन क्या होगा सर, प्लस बढ़ेगा, तो आज खरीदो कल बेच देना। प्लस के बाद क्या होगा सर, अगले दिन माइनस हो जाएगा, क्योंकि नंबर ऑफ रन बहुत ज्यादा है। ये तभी होगा जब पहले आपने रन टेस्ट किया होगा। तो नंबर ऑफ रन्स ज्यादा होना चाहिए कि नहीं सर, नंबर ऑफ रन्स कम होना चाहिए। नंबर ऑफ रन्स कम हो रहा है मतलब ऐसे हो रहा है, पहले एक बार प्लस होता तो plus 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 plus, और एक बार माइनस होता है तो माइनस माइनस, मतलब सर नंबर ऑफ रन्स कम कब आएगा, जब साइन कम बार चेंज होगा। प्लस होने के बाद बहुत बार प्लस होगा, माइनस होने के बाद बहुत बार माइनस होगा, तो भी पता लगा लोगे। एक बार प्लस हुआ तो यार आने वाले दिनों में प्लस प्लस ही होने वाला, तो खरीद लो, और जैसे ही माइनस हुआ तो बेच देना, क्योंकि माइनस के बाद अ-, अगला बहुत दिन तक माइनस होगा। तो नंबर ऑफ रन्स कम भी नहीं होना चाहिए। तो सर नंबर ऑफ रन्स क्या होना चाहिए, एवरेज, मतलब कभी भी प्राइस कुछ भी हो रहा है। अच्छा एवरेज, वो एवरेज क्या होता है वो बाद में। इसको कौन सा टेस्ट बोलते हैं, इसको बोलते हैं रन टेस्ट। और एक होता है फिल्टर रूल टेस्ट। सर ये क्या होता है फिल्टर रूल, हालांकि इस कोई क्वेश्चन है नहीं है तो मैंने डिस्कस भी नहीं किया, पर यार हमने एक, अ, फिल्टर बना लिया, एक मन से कोई भी परसेंटेज ले सकता हूँ, इसमें जो लिखा वही वाला परसेंटेज ले। यार अगर प्राइस पाँच परसेंट से ऊपर हुआ अगले पिछले प्राइस से, अब वाला पाँच परसेंट बढ़ा, जैसे ही पाँच परसेंट बढ़ा तो हम क्या कर लेंगे, बाय एंड होल्ड, बाय करेंगे होल्ड करेंगे। कब तक, जब तक किसी दिन शेयर का प्राइस अगर सात परसेंट से ऊपर निकल गया तो हम बेच देंगे। It means हम क्या कर रहे हैं, हम एक फिल्टर बना रहे हैं दो परसेंट का। अगर पिछले प्राइस से इस दिन का प्राइस पाँच परसेंट ऊपर गया, मन से लिखा है परसेंटेज, ठीक है, ये वन परसेंट भी हो सकता है, पिछले प्राइस से आज का प्राइस पाँच परसेंट, तो सर खरीदो और रखो। और किसी दिन प्राइस सेवन परसेंट से ऊपर गया तो सर बेच दो। एक अपर लिमिट बनाए, एक लोअर लिमिट, लोअर लिमिट पे खरीदेंगे, अपर लिमिट पे बेच देंगे, क्योंकि उससे ऊपर तो जाएगा नहीं। फिल्टर। और ऐसा ये कहां से देखा सर, पास्ट को देखकर, और अब वाकई ऐसा ही हुआ फ्यूचर में, तो इनएफिशिएंट मार्केट, मतलब यार पास्ट को देखकर अब पता लगा रहा है, अब प्रॉफिट कमा रहा है। और प्राइस अगर रैंडमली चेंज हो रहा है पता नहीं, और इससे आप कमा नहीं पा रहे हो, ऐसे मार्केट को क्या बोलेंगे, इनएफिशिएंट, ठीक, सॉरी एफिशिएंट मार्केट, सॉरी गलती हो गई, पैटर्न फॉलो नहीं हो रहा तो वो इन सॉरी एफिशिएंट मार्केट। चलो जी बहुत हो गया, ये सब पढ़ा चुका हूँ, रिवाइज करवा रहा था, अठारह मिनट बर्बाद हो गए।
देखा, you are a financial analyst, a prominent investment firm, और आप पता करना चाहते एफिशिएंट मार्केट है कि नहीं, और आपने बहुत सारे स्टॉक को कलेक्ट किया, कलेक्शन किया, और आप कंडक्ट करना चाहते तीन different test to assess whether the stock market follow the principle of weak form of efficiency ही हमको चेक करना। टेस्ट नंबर वन का नाम चाहिए। For the past five years you collected daily price change, daily price change of the stock in the X Y Z, और उसके बाद आप कोरिलेशन निकालते हो for different lag period. Correlation निकाला आपने, पास्ट प्राइस जो भी सिग्निफिकेंट कोरिलेशन आप चेक कर रहे हो यार, पास्ट को देखकर फ्यूचर का क्या होगा, ऐसा आप कोरिलेशन निकालने की कोशिश कर रहे हो। <clears throat> और आपने देखा कि जो प्राइस चेंज हो रहा है वो इंडिपेंडेंट चेंज हो रहा है, आपने कोरिलेशन निकाला, पर कोरिलेशन जो है वो पॉजिटिव या नेगेटिव या इंडिपेंडेंट, कोई भी किधर भी जा रहा है, तो कोरिलेशन जीरो ही है। इसकी वजह से जो कोरिलेशन है वो क्लोज टू क्या है, जीरो। तो सर ये एफिशिएंट मार्केट है, weak form of efficient market, efficient market. आप फ्यूचर का प-, फ्यूचर, पास्ट को देख के फ्यूचर का अनुमान नहीं लगा पा रहा है, ये एफिशिएंट मार्केट। हालाँकि इस टेस्ट का नाम क्या है, ऑटो कोरिलेशन टेस्ट। हालाँकि इन्होंने सीरियल कोरिलेशन टेस्ट लिखा, चल जाएगा, हमको कोरिलेशन याद रखना। हालाँकि दोनों में बारीक बारीक अंतर होता है, वो मैं क्लास में बताया। ठीक है, टेस्ट नंबर टू, <clears throat> आपने फर्दर इन्वेस्टिगेट किया प्राइस चेंज में एक्स वाई जेड इंडेक्स का, और आप डेली प्राइस चेंज में आप कर रहे हो रन, रन काउंट कर रहे हो, ठीक है। When price changes are consistently positive और negative, upon, uh, comparing, upon comparing observe और number of runs with expected number based on the randomness, मतलब जो आपका अनुमान था उसके हिसाब से नंबर ऑफ रन्स एवरेज नहीं निकला है। ओके, नंबर ऑफ रन्स जो अनु-, सोचा था कि प्लस या माइनस, वो ये कह रहा है कि रैंडम, रैंडम समझ रहे हो ना कि यार हम हमारे हिसाब से प्राइस कम जा नहीं हो रहा है, इट मीन्स कभी भी कुछ भी हो जा रहा है, ये बता रहा है। You find that they, uh, align closely, supporting the idea that price change follow a random pattern. This is important. अगर रैंडम वॉक थियरी है तो ऐसा मार्केट एफिशिएंट मार्केट कहलाता है। पास्ट के हिसाब से प्राइस नहीं चल रहा है, हमारे अनुमान से नहीं चल रहा, कभी भी अप हो रहा, कभी भी डाउन हो रहा। हालाँकि इस टेस्ट का नाम क्या है, रन टेस्ट। तीसरा, to examine the efficacy of a trading strategy, historical trend, you implemented a simple trading rule for XYZ index. और रूल में क्या था, जब आप बाई करोगे, कब बाय, जब मूविंग एवरेज पाँच परसेंट से ऊपर जाता है, पाँच परसेंट को क्रॉस करता है तो हम बाई कर लेंगे। और सेल कब करेंगे, जब पा-, सात परसेंट को क्रॉस कर देते हो तो सेल कर देंगे। फिल्टर रूल टेस्ट हो गए।
और यही पैटर्न अगर चल गया तो हम कहेंगे कि ये इनएफिशिएंट मार्केट। बट ये स्ट्रेटजी फेल कब होगी? जब जो ये जो है ना पाँच परसेंट सात परसेंट आप कमा नहीं पा रहे हो, ये रैंडम पैटर्न बना लिया, तो फिर ये थियरम जो है filter rule copy, filter rule test, ये फेल हो जाएगा। Over a period of testing you computed the return generated by the trading strategy. The result revealed that the return are not consistency better than random chances. Return आपके हिसाब से और पास्ट प्राइस पर हम रिलाय नहीं कर सकते, तो सर यहाँ फिल्टर रूल टेस्ट फेल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ शब्द क्या लिखा है, रैंडम, प्राइस रैंडमली चेंज हो रहा, तो ऐसा भी मार्केट क्या हो जाएगा, एफिशिएंट मार्केट। ठीक है। After conducting the three tests, the evidence support that the weak form of efficient market for XYZ index, you conclude that the past price trend do not reliable predict the future price. Sir, efficient market है, ठीक है, weak form of efficient. Based on the above information, answer the following. Test one is, अब वैसे तो मैं ऑटो कोरिलेशन टेस्ट बोल रहा हूँ पर नाम नहीं दिया, तो हम सीरियल कोरिलेशन, और सर हमारे आईसीएआई के मॉड्यूल में सीरियल कोरिलेशन टेस्ट ही लिखा हो। टेस्ट नंबर टू का क्या नाम है sir? Run test. Test number three का नाम है filter rule test. Filter rule test apply नहीं होगा कब? जब आप अनुमान लगा पा रहे हो प्राइस का, अप्लाई हो जाएगा फिर तो। पास्ट पर डिपेंड करता तब भी अप्लाई हो जाएगा फिल्टर रूल टेस्ट, कोरिलेटेड है तो भी अप्लाई हो जाएगा, लेकिन अगर रैंडम बेसिस पे है तो ये फिल्टर रूल टेस्ट फेल हो जाएगा, आप कमा नहीं पाओ। आंसर हो जाएगा जी। हालाँकि फिल्टर रूल टेस्ट का क्वेश्चन नहीं है, इसलिए ज़्यादा चर्चा नहीं की क्लास में, तो मैंने बात ही नहीं किया हूँ, बाकी आप पढ़ लेना, एक चार लाइन दिया है बस। रिजल्ट ऑफ योर स्टडी, क्या ये सेमी स्ट्रांग है? नहीं भाई, वीक फॉर्म, वीक फॉर्म तो दिया ही नहीं है। रैंडम वॉक थ्योरी फॉलो करता है, yes, random walk theory, Markowitz theory तो कुछ और है, इस रैंडम वॉक थ्योरी फॉलो करता है, ये जो रिजल्ट आया उसके। तो ये दो क्वेश्चन आए थे जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन थे केस बेसिस, और ये वाला क्वेश्चन नंबर थ्री ये देखना जरूरी है क्योंकि क्वेश्चन अच्छा है, अच्छा है सीरियसली, प्रैक्टिकल न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन नहीं है। आईएफएम का क्वेश्चन है, आईएफएम प्लस कैपिटल बजटिंग। पर देख ले क्या, पहली बात तो ये सब पढ़ोगे ना तो दिक्कत होगी, समझ में नहीं आएगा हो क्या रहा, पर फिर भी मैं स्पीड से पढ़ लेता हूँ।
लिखा mister Vishwas, friend of Mister Pramod, who is one of the director of Ashirwad Limited, is a citizen of Mauritius. ठीक है भाई, कोई होगा मिस्टर विश्वास कि मिस्टर प्रमोद, पता नहीं, मॉरिशस में कोई एक बंदा रहता है, उसके फैमिली मेंबर, पेरेंट्स, इंडिया में जन्म हुआ, ठीक है, और he has many friend in different part of India due to which he happens to visit in India on a frequently basis. He along with Mr. Pramod interested in setting up a business in India. ये मिल गया सर, ये हो गया इंडिया, यस, और ये हो गया मॉरिशस, ठीक है सर, मॉरिशस इंडिया, और यहाँ इन्वेस्टमेंट हो रहा है, इंडिया में इन्वेस्टमेंट करना चाहता हूँ। मॉरिशस में क्या चल, चलता है सर? मॉरिशस में चलता रुपया, एम यू आर मॉरिशस, और इंडिया में चलता आई एन आर। और पैसा कहाँ लगाना है? इंडिया में लगाना है, तो ठीक है, आप डोमेस्टिक करेंसी अप्रोच से भी कर सकते हो, होम करेंसी, किसके एंगल से बात करना आपको? मॉरिशस। मैं यहाँ हूँ, मैं सोच रहा हूँ मैं इंडिया में पैसा लगाता हूँ, इंडिया में पैसा लगेगा वो किस में लगेगा? रुपीस में। पर मुझे जो एनपीवी निकालना वो किसमें निकालना? M U R, domestic currency approach से हम क्वेश्चन करेंगे। काम कैसे करना है? काम सिंपल है सर, पहले रुपया में कैश फ्लो वगैरह निकालेंगे, यस, उसको हम, अ, एम यू आर में कन्वर्ट कर देंगे, डिस्काउंटिंग करेंगे, आंसर आ जाएगा। पढ़ते हैं अभी, कंपनी बना रहा है और Arius private limited. To start with, he received a business proposal from one of his friend Nimish, a consultant. It is estimated that equivalent term the business shall require, कितना रुपया लगाना है हमको sir? M U R hundred millions, हालाँकि इसको हम रुपीज में कन्वर्ट कर देंगे। There after, फिर उसके बाद हर साल लगेगा M U R two millions will be needed as working capital. Working capital का हर साल लगेगा, पहले साल एम यू आर, तो सर या इसको तो हम रुपया में कन्वर्ट कर देंगे स्पॉट रेट से, यस, पर ये जो दो मिलियन लगेगा क्या हर साल फॉरवर्ड रेट निकाल लेंगे? कुछ ना कुछ तो दिया रहेगा। He wish to evaluate whether the business proposal is viable or not. The information, the information related to exchange rate and inflation rate, यही तो चाहिए था। एक्सचेंज रेट दिया है, आई डॉलर दे दिया भाई, मॉरिशियन डॉलर दे दिया, हालाँकि यहाँ रुपया होना चाहिए, पर चलो ठीक है, मेरे मुझको रिसर्च नहीं। सर ये रुपीस पर एम यू आर दी है।
इन्फ्लेशन का रेट दिया है छः परसेंट और पाँच परसेंट मॉरिशस में, तो वो किस काम आएगा? फॉरवर्ड रेट निकालने के काम आएगा एस्टिमेट। और बोले चार साल तक यही इन्फ्लेशन रेट रहेगा। तो कितना मिलियन लगाना है सर? टोटल मिलाकर सौ मिलियन लगाना है। और अभी रेट क्या चल रहा है? अभी रेट चल रहा है one point eight eight, one point eight eight, सौ मिलियन। और एम यू आर का ही रेट दिया तो सर सीधा मल्टीप्लाई हो जाएगा, सौ इंटू वन पॉइंट एट, सौ इंटू एम यू आर का रेट दिया है ना, एम यू आर का रेट दिया, सौ मिलियन रुपये है कि M U R? Sir M U R है, मल्टीप्लाई हो जाएगा, सौ into one point eight, sir one eighty eight crore रुपया, मिलियन रुपया, उसको करोड़ में कन्वर्ट कर लेंगे। कोई सर क्या ये क्या आ जाएगा? ये रुपीज़, और वर्किंग कैपिटल का बाद में हिसाब किताब। और जो रुपया लगेगा, जितना भी लगेगा प्रोजेक्ट में, उसमें से आठ करोड़ रुपया का हम बोले इनिशियल इन्वेस्टमेंट में हम प्लांट खरीदेंगे। वो अलग से क्यों बता रहा कि आठ करोड़ का डेप्रिसिएशन के लिए बताता होगा। यूजफुल लाइफ रहेगी चार साल, और चार साल बाद प्लांट बेच दोगे अस्सी लाख, और स्ट्रेट लाइन मेथड से डेप्रिसिएशन। अब forty percent of the investment shall be through debt from Mauritius. चालीस परसेंट पैसों की अव्यवस्था करोगे डेट से, इसका कॉस्ट है टेन परसेंट। बचा हुआ साठ परसेंट कहाँ से सर? बारह परसेंट के सबसे डब्ल्यू एस सी से निकल जाएगा, दस इंटू पॉइंट फोर सिक्स फोर। लेकिन ये रेट कहाँ का निकलेगा? ये रेट निकलेगा Mauritius W S C C. It means हमको इसको कन्वर्ट करना ही पड़ेगा डोमेस्टिक करेंसी, तभी इस ये वाला डब्ल्यू एस सी सी यूज कर सकते डोमेस्टिक करेंसी। ठीक है सर, रेवेन्यू और कॉस्ट दे रखा चार साल का, रेवेन्यू रुपीज में दे रखा, थैंक गॉड, और ये भी रुपीज में दे रखा। उसको सर रुपीज को कन्वर्ट करेंगे किसमें? एम यू आर में। एक काम करेंगे ना, पहले सी एफ ए टी निकाल लेंगे रुपीज में और फिर, फिर इसको हम एम यू आर में कन्वर्ट करेंगे। पर दिक्कत क्या है, ये रियल दे रखा, रियल। सर इन्फ्लेशन को यूज करना पड़ेगा। सर ये वाला इन्फ्लेशन यूज करेंगे कि नहीं भी, इसके लिए हो सकता है कोई अलग से इन्फ्लेशन रेट दिया, वैसे तो यही वाला कर लेता पर कुछ नहीं बोला तो अलग से दिया हो तो मैं वो देख चेक करूंगा। टैक्स रेट कितना है? Thirty percent. Okay sir, since there is a double tax avoidance agreement India और मॉरिशस में, तो कोई पे टैक्स मॉरिशस में if has not paid in India. ठीक है।
जो इंडिया में टैक्स पेड होगा उसका कोई क्रेडिट नहीं मिलेगा, ठीक। ये दिया भाई इन्फ्लेशन रेट, रेवेन्यू पर दस परसेंट, पहले साल दस, ये डाला है कैपिटल बजटिंग, पहले साल दस, मतलब सर ये हो गया सिक्स प्लस टेन परसेंट, दूसरे साल सेवन, तो सेवन कैसे होगा, seven plus ten percent plus nine percent, ये करवा चुका हूँ, चलिए आप कुछ नहीं। और आपको इन आपके एक्सपर्ट ओपिनियन चाहिए तो भाई करेंगे कैसे, करना कुछ नहीं है। सबसे पहला काम है फॉरवर्ड रेट निकालना। ये है रुपीस स्पॉट, तो ऊपर रुपया का रेट, नीचे ये तो फिर आता है आपको। तो सर ये हमने निकाल लिया, ये क्या निकाल लिया, expected spot rate purchasing power parity, okay. अब उसके बाद टोटल इन्वेस्टमेंट कितना हो रहा है सर, सौ million one point, sir eighteen point eight zero crore, इस बार मिलियन में नहीं हो रहा, करोड़ में हो रहा। उसने कहा कि रुपीस को आप करोड़ में कन्वर्ट कर दें, और हर साल दो मिलियन है, तो उसको भी हमने किस में कन्वर्ट कर दिया, रुपीस में कन्वर्ट कर दिया, एक्सपेक्टेड जो भी रेट है उसके हिसाब से। और डब्ल्यू ए सी सी भी प्रॉपर निकाल लिया, यहाँ तक कोई दिक्कत है कि? अब रेवेन्यू चाहिए हमें विथ इन्फ्लेशन, रियल नहीं नॉमिनल। सर छः crore into one point one zero किया तो सिक्स पॉइंट सिक्स जीरो करा, दूसरे साल सात तो सात into one point one zero into one point zero nine, यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? ये सर कैपिटल बजटिंग में किया हो। ऐसे कॉस्ट का भी इन्फ्लेशन का रेट अलग है तो हमने कर दिया, अब कर लोगे मुझे नहीं। तो भाई रेवेन्यू दिया है, कॉस्ट दिया, ये सब रुपीस में। डेप्रिसिएशन कैसे निकला, कैसे निकला भाई? सर आठ करोड़ था, उसमें से दस परसेंट अस्सी लाख, मतलब पॉइंट एट सैल्वेज है, और डिवाइडेड बाय फोर किया तो one point eight crore depreciation, one point eight crore depreciation. तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स आ गया, टैक्स माइनस किया, पैट आ गया, डेप्रिसिएशन, तो ये सर ये सी एफ ए टी आ गया। पर ये सी एफ ए टी किस में है, रुपीज़ में। अब इसको हम डोमेस्टिक करेंसी में कन्वर्ट करेंगे फॉरवर्ड रेट से, तो ये रुपीज़ में मतलब डिवाइड होगा। पहले ये रुपीज़ में लिख दिया, और इसके अलावा वर्किंग कैपिटल भी रुपीज़ में लिख दिया, और स्क्रैप वैल्यू भी लास्ट में लिख दिया, ये सब रुपीज़ में। और वर्किंग कैपिटल रिकवर्ड होगा, ये स्क्रैप वैल्यू वर्किंग कैपिटल रिकवर्ड मतलब इन तीनों को ऐड कर दिया होगा और यहाँ लिख दिया होगा, पक्का बात है। इन तीनों को नहीं, इन चारों को ना सर, हाँ कैपिटल वैसे जीरो पीरियड में लगना चाहिए कि एट दी एंड ऑफ हर साल लगेगा। वैसे हाँ, कुछ ना बोले बोले तो जीरो पीरियड में लिखते हैं। कैपिटल के विषय में मैंने पढ़ा नहीं है, पर पढ़ लूँ।
ए यार M U R two million each year will be needed as working capital. मेरे ख्याल से पहला जीरो पीरियड में होना चाहिए टू मिलियन, पर उन्होंने जीरो पीरियड में लिया नहीं है। वैसे अगर मैं होता तो मैं इसको ऐसे नहीं करवाता, यहाँ मुझे थोड़ी दिक्कत हो रही है। वर्किंग कैपिटल में मैं यहाँ से स्टार्ट करता point three seven nine six three eight three two इस तरह से करता और लास्ट में one point five four zero one आ जाता। मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं कुछ नहीं कर सकता आरटीपी का। और ये एनुअल कैश फ्लो तो हो ही जाएगा। तो फिर सर ये आ गया कैश फ्लो किस में आ गया, रुपीज़ में डिवाइड होगा एक्स रेट से, डिवाइड करोगे रेट से तो cash flow in M U R आ गया। इलेवन पॉइंट टू परसेंट से डिस्काउंटिंग करोगे तो ये नेगेटिव आ गया, नेगेटिव आएगा तो रिजेक्ट कर देना। सिंपल क्वेश्चन है, साफ सुथरा क्वेश्चन है। एक जगह पर दिक्कत है मुझे अभी भी और वह है वर्किंग कैपिटल। मेरे ख्याल से यहाँ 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 होना था और ये रिकवरी होना था, इंस्टीट्यूट ने ऐसे कर रखा। तो यही एकमात्र क्वेश्चन है आरटीपी में जो करने लायक, बाकी सारे क्वेश्चंस बुक से तो हम उनको देखेंगे भी नहीं, ठीक है। बाकी मैं डाल देता हूँ आपकी संतुष्टि, आरटीपी डाल देता हूँ इस बार soft copy. Thank you so much, bye bye.